Hi guys, this is Sakshi and welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ क्लोथिंग haul. मैं Sarojini nagar गई थी मंडे मार्केट, तो मैंने वहां से क्या क्या खरीदा है मैं वो सब आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और आप लोगों के Sarojini nagar को लेकर बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं कि क्या ये मंडे को भी खुलती है, तो यस, Sarojini nagar की मार्केट मंडे को भी ओपन होती है। पटरी मार्केट लगती है, साथ ही साथ सारी की सारी शॉप्स ओपन होती हैं। शॉप्स के हमेशा सेम प्राइस रहते हैं, बट जो पटरी मार्केट होती है उसके प्राइस थोड़े कम होते हैं। तो आइए अब जल्दी से मूव ऑन कर लेते हैं अपनी वीडियो की तरफ। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए subscribe, which is completely free. Now move on to video. मैंने आप लोगों के साथ Sarojini Nagar मंडे मार्केट की वीडियो शेयर की थी इससे जस्ट पहले वाली। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखी है तो मेरी वीडियोस में जाकर देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां पर से जाकर चेकआउट कर सकते हैं। और जो क्लोथिंग में मैंने चीजें ली हैं वो है एक ये पेंसिल स्कर्ट, रेड कलर की पेंसिल स्कर्ट है, मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी उस वाली वीडियो में। तो मुझे येलो वाली बहुत ज़्यादा पसंद आई थी, बट उस येलो वाली का फैब्रिक अच्छा नहीं था क्योंकि वो अंदर से तो कॉटन था बट बाहर से मिक्स था, तो उसमें हवा पास नहीं होती। लेकिन ये कॉटन की है, बहुत अच्छा सॉफ्ट फैब्रिक है और स्ट्रेचेबल है, जितना आप चाहो उतनी स्ट्रेच हो जाएगी। और इसका प्राइस था टू हंड्रेड रुपीज़। वो हमेशा ज़्यादा बोलते हैं Sarojini nagar में, आप जितनी ज़्यादा से ज़्यादा बार्गेनिंग कर सके उतना ज़्यादा बेटर है। तो ये मुझे टू हंड्रेड रुपीज़ की मिली थी। सेकेंड जो मैंने ली थी वो लिया था ये टॉप। ये टॉप है और इसकी अम्ब्रेला स्लीव्स हैं। ये बहुत ज़्यादा इन है, मैंने इस स्लीव के बहुत ज़्यादा टॉप ले लिए। पीच कलर का है और जो टॉप्स का फैब्रिक चल रहा है आजकल वही वाला है, लाइट, आप गर्मियों में इजीली वेयर कर सकते हैं। और इस पे टैग लगा हुआ है ज़ारा का, आप देख सकते हैं कि इस पे ज़ारा का टैग लगा हुआ है। और यहाँ पर थ्री बटन लगे हुए हैं, बड़े ही डिजाइनर से बटन है, मतलब मुझे काफी ज्यादा अच्छे लगे, सिंपल और सॉबर टॉप लगा। और मैं आप लोगों को बता दूं कि आगे से ये शॉर्ट है और पीछे से लॉन्ग है, यानी कि इसका जो पैटर्न है वो लो और हाई वाला है। और इसका भी प्राइस था टू हंड्रेड रुपीज। उसके बाद जो मैंने नेक्स्ट लिया था वो था ये श्रग। मैंने आप लोगों के साथ वीडियो शेयर की थी। श्रग वाले भैया का बिहेवियर ज़्यादा अच्छा नहीं था, मुझे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। एक्चुअली बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और वो लोग धूप में खड़े खड़े इरिटेट हो जाते हैं। तो मैंने ये लिया था लॉन्ग श्रग। इसकी लेंथ नी से नीचे है, यानी कि लॉन्ग श्रग है और फुल स्लीव का है, ये हौजरी फैब्रिक है और इसका भी प्राइस था टू हंड्रेड रुपीज़।
उसके बाद जो मैंने लिया था, मैं एक्चुअली इस बार सोच कर गई थी कि मेरे को स्कर्ट लेनी ही है, तो मैंने इस बार वहाँ से दो स्कर्ट ले ली। एक रेड वाली जो मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में दिखाई पेंसिल स्कर्ट, और एक ये जो घाघरा स्कर्ट्स चल रही हैं जो Sarojini nagar में बहुत ज़्यादा मिलती हैं, एक ये वाली ली थी। इसका फैब्रिक कॉटन नहीं है, यानी कि मिक्स फैब्रिक है इसका, बट इसमें अंदर जो है वो कपड़ा लगा हुआ है वो कॉटन का है। मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। इसका जो ये वाला कपड़ा है जो अंदर लगा हुआ होता है लाइनिंग के लिए, वो कॉटन का है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इसमें गर्मी लगेगी। और साइड में इन्होंने ये बेल्ट दी हुई है एडजस्ट करने के लिए। प्लस इस पे जो डिज़ाइन बना हुआ है वो है ये शिमर का डिज़ाइन है। I don't know, maybe wash करने के बाद थोड़ा सा निकल जाए, बट इस पे जो है वो ग्लिटर लगी हुई है सारे में, इन्होंने ग्लिटर का पैटर्न बनाया हुआ है। और इसमें जो कट दिया हुआ है वो जैसे कलियां बनी हुई होती हैं अनारकली में, उस टाइप का कट है। काफ़ी सारा फ्लेयर है इसमें, मैं अभी आपको पहन कर दिखाऊंगी। तो इसका प्राइस था टू हंड्रेड रुपीज़। एक्चुअली आप वहाँ पर कोई भी स्कर्ट ले लें आपको टू हंड्रेड रुपीज़ की ही पड़ेगी। हमेशा सर्दी गर्मी मंडे कोई भी सीज़न हो, Sarojini nagar में इस टाइप की स्कर्ट टू हंड्रेड रुपीज़ की ही मिलती हैं। उसके बाद जो मैंने ली वो ली थी ये टी शर्ट। इस पर लिखा हुआ है यूट्यूब। इसका साइज थोड़ा सा शॉर्ट है बट इसका फैब्रिक काफ़ी फाइन है और इसका प्राइस था हंड्रेड रुपीज़। आपको किसी भी टेक्स्ट की यानी कि कोई भी कोट वाली अगर टी शर्ट चाहिए तो आप Sarojini nagar जाकर ले सकते हैं। आपको इजीली हंड्रेड से टू फिफ्टी के बीच में मिल जाएंगी, चाहे उस पर कुछ भी लिखा हुआ हो। तो क्लोथिंग में था यही चीज़। उसके बाद जो मैंने एक और लास्ट चीज़ ली है वो है ये इयररिंग्स। मुझे ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आए थे, बहुत ही प्रिटी लगे मुझे ये, तो मैंने ये ले लिए। थोड़े से मुझे कॉस्टली लगे बट बहुत ही सुंदर थे। इनका प्राइस था वन फिफ्टी रुपीज़। और आप लोग पूछते हो कि शॉप नंबर क्या है, तो एक्चुअली मैं शॉप नंबर पूछना कुछ का भूल जाती हूँ और कुछ का मुझे ध्यान नहीं रहता, क्योंकि मैं जब भी वहाँ पर जाती हूँ मुझे हर जगह पर अलग अलग चीज़ें मिलती हैं, कभी भी मुझे वहीं पर वही वाली स्टॉल नहीं मिलती है। शॉप्स के नंबर हमेशा वही रहते हैं बट जो बाहर स्टॉल्स लगती हैं वो चेंज होती रहती है, उनकी जगह चेंज होती रहती है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शॉप नंबर शेयर नहीं कर पाती। तो ये मुझे बहुत ही ज़्यादा क्यूट लगे थे और जो मैंने आप लोगों को ये वाला अपना टॉप दिखाया था उसके साथ ये बहुत ही अच्छे मैच होंगे, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए थे। तो Sarojini nagar में इस टाइम इयररिंग्स का काफ़ी ज़्यादा अच्छा कलेक्शन आया हुआ है, जिसमें आप ट्वेंटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर टू हंड्रेड रुपीज़ तक के काफ़ी सारे इयररिंग्स ले सकते हैं। आपको अपनी चॉइस का कोई ना कोई मिल ही जाएगा।
और हाँ, मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि YouTube का फ़ैन फेस्ट चल रहा है ट्वेल्व, थर्टीन और फोर्टीन को एम्बियंस मॉल गुड़गांव में। अगर आप में से कोई जाना चाहता है तो आप जा सकते हैं, एंट्री फ्री है, आप अपनी फैमिली फ्रेंड किसी के भी साथ जा सकते हैं। मैं जाने वाली हूँ, मेरे पास इन्वाइट तो नहीं है बट मैं फिर भी जाने वाली हूँ। एक बजे से लेकर नौ बजे तक की टाइमिंग है, आप उस बीच कभी भी जा सकते हैं। तो अगर आप में से कोई मुझसे मिलना चाहता है तो वहां आकर मुझसे मिल सकते हो। बहुत सारे यूट्यूबर्स वहां पर आने वाले हैं, उनकी परफॉर्मेंसेज हैं, स्पीच हैं, उनके एक्सपीरियंस शेयर करने वाले हैं। तो मैं बिल्कुल डेफिनेटली वहां पर जाने वाली हूँ। अगर आप जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। और जाने से पहले अपनी जिस सब्सक्राइबर का नाम आज मैं लेने वाली हूँ उनका नाम है नंदनी, तो shout out to you Nandini. और आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी ही और वीडियोज़ देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर प्रेस करें। And always take care of yourself. Bye.